मैं Dr. Sheelu Srivastav. आज आप लोगों को पशु के शरीर पर जो बाह्य त्वचा होती है उस पर जो छोटे छोटे कीट होते हैं, जुएँ होते हैं, उसके बारे में बताएँगे कि ये किस तरह से पशु का खून चूसते हैं और कमज़ोर हो जाता है, पशु मर जाता है बाद में। तो इसकी दवा को घर पे कैसे बना लें और क्या लक्षण होते हैं ये जब हो जाता है तो। तो इस कीट को हम मैंज कीट भी कहते हैं और ये घोड़ा, भैंस, कुत्ता और सूअर और गाय, इसमें क्या कहते हैं, बकरी और भेड़ में ज़्यादातर पाया जाता है। और ये क्या होता है कि ये घुन की तरह छोटा होता है और ये पशु के बालों के जड़ में और त्वचा के अंदर अपने रहने का जगह बना लेता है और धीरे धीरे पूरे त्वचा पर फैल जाता है और पशु के खून चूसते रहता है। और इससे क्या होता है कि कुछ दिन के बाद पशु कमज़ोर हो जाता है और मर जाता है और इसमें पता नहीं चलता कि इसको कौन सी बीमारी हुई है। तो इसका समय पर अगर उपचार नहीं हुआ तो पशु काफ़ी कमज़ोर हो जाता है और बाद में वो जो है गिर कर के मर जाता है। तो इसके बारे में देखेंगे कि उसके जो साफ़ सफाई रखें, उसको जहाँ वो उसको रखना हो उसका साफ़ सफाई करें और यहाँ जो हवादार रोशनीदार जगह पे रखें उसको और खाने का समुचित व्यवस्था रखें, रक्षात्मक टीके लगाएँ, डीवर्मिंग कराएँ और ये सब होता है। और क्या कहते हैं, अगर ये पड़ जाता है तो इसमें क्या करें कि इसमें ये लक्षण होता है कि एक रफ मोटी परतदार त्वचा जो होती है उसकी वो छोड़ने लगती है और बाल गिरते हैं। अगर थोड़ा सा भी खींचे तो बाल तेज़ी से गिरेगा और उसका जो त्वचा होगा वो पैच की तरह, पेवन की तरह दिखेगा और बाल को धीरे से भी खींचने पे वो आसानी से हाथ में आ जाता है और पशु अपने त्वचा को काटता रहता है, खरोंचता रहता है क्योंकि इसमें बहुत खुजली होती है और चमड़े को हमेशा रगड़ता रहता है दीवार वगैरह से और जख्म बना लेता है। तो ये होता है इसका लक्षण। अब इस तरह का अगर लक्षण करता है या छोटे छोटे जो मामूली से कीट होते हैं अगर आपको दिखते हैं तो आप तुरंत ही क्या करें कि दस भाग सरसों का तेल ले लें और एक भाग सल उसका सल्फ़र का पाउडर ले लें। इन दोनों को अच्छी तरह से मिला लें और पशु के शरीर पर अच्छी तरह से लगा दें।
और अगर ये नहीं मिल पा रहा है तो नीम की पत्ती जो होती है उसको खूब अच्छे से उबाल करके उसका भी जो पानी निकालें, उबालने के बाद, ठंडा होने के बाद उसको पशु के शरीर पे लगा दें। या ये भी नहीं मिल पा रहा है तो टाइटेंती एक घोल होता है, टाइटेंती की पत्ती जो होती है उसका घोल बना लें और उसको भी इसके शरीर पे लगा दें तो तीन चार बार हफ़्ते में दो बार कर दें तो इस तरह से तीन चार हफ़्ते में वो ख़त्म हो जाता है। तो ये हैं छोटे छोटे कीट के बारे में।